नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। बाजार फिर से वही उठापटक करता हुआ आपके लिए वॉलेटिलिटी पूरी है। इनफैक्ट वॉलेटिलिटी नहीं कहूंगा मैं इसे, मैं इसे कहूंगा एक रेंज में प्ले होना। मार्केट वॉलेटिलिटी तो वो है कि तुरंत 100 पॉइंट ऊपर हो रहा है, तुरंत 50 पॉइंट नीचे हो रहा है, वो वॉलेटिलिटी है। यहां तो पहले आपके लिए निफ्टी ऊपर की तरफ गया जहां इक्कीस आठ सौ इकतीस का हाई लगाया और फिर वहां से एक शार्प कहीं ना कहीं रिवर्सल आया और अभी डेज लो पे 100 पॉइंट्स नीचे ट्रेड कर रहा है निफ्टी आपके लिए लगभग इक्कीस छह सौ अस्सी पे, जहां पे एक बार फिर स्मॉल कैप और मिड कैप बड़ी प्रॉब्लम का विषय बनता हुआ दिख रहे हैं। मैंने कल भी अपनी आखिरी वीडियो में यही कहा था कि मेरे को कल क्लोजली वॉच करना है कि मिड कैप और स्मॉल कैप कैसा करता है। अभी तक के गिरावट में मार्केट सिंगल डे गिरता था और सेम डे रिकवरी और नेक्स्ट डे तेजी आ जाती थी, लेकिन इस बार ऐसा हुआ है फ्राइडे टूटा, हल्की रिकवरी आई और आज फिर टूट रहा है। यानी दो कंसेक्यूटिव डे आपके लिए मिड कैप और स्मॉल कैप बड़ी चिंता का विषय बन रहा है। और सबसे बड़ा जो सबसे बड़ा मतलब एक टेंशन वाली बात है वो ये है कि एक आम निवेशक सारा पैसा मिड कैप और स्मॉल कैप में लगा के बैठा है। इनफैक्ट केवल और केवल इक्विटी मार्केट में नहीं, जो म्यूचुअल फंड्स में भी पैसा लगा रहा है वो भी स्मॉल कैप या फिर मिड कैप ही लेके बैठा है। तो यहां आपको एक सावधानी बरतनी पड़ेगी, अपने आप को समझाना पड़ेगा कि यहां अपने पैसे को रोटेट करने का समय आ गया है। देखिए, एक बंदा वो होता है जो लेके बैठ जाता है और फिर कहता है मैं कुछ नहीं करूंगा, अब जो होगा देखा जाएगा। वो पैसा जरूर बनाता है क्योंकि आप मार्केट में इवेंचुअली रुके हुए हो, लेकिन वो पैसा उस व्यक्ति से कम बनाएगा जो मार्केट को थोड़ा टाइम देके अपनी पोजीशंस को रोटेट कर रहा है। और रोटेट ऐसा नहीं हर दिन करा जाता है, दो चार साल में करा जाता है। अभी आपको दिख रहा है तीन साल में बहुत बड़ा पैसा बना दिया है स्मॉल कैप ने, स्मॉल कैप मिड कैप बन चुके हैं। तो अब अपने पैसे को थोड़ा सा डाइवर्सिफाई करो। कैसे करो? आपको अपने स्मॉल कैप को मिड कैप और लार्ज कैप में करना है या फिर इक्विटी एंड डेट में जाना है। मैंने कल भी एक डेटा शेयर करा था जहां पे एफ I I चालीस हजार करोड़ की 2024 में बिकवाली कर चुके हैं और डेट मार्केट में पैंतीस हजार करोड़ की बाइंग आई है। तो ये दर्शा रहा है क्लियरली आपको कि कहां पे बड़े निवेशकों का आ, कहीं ना कहीं ध्यान है, कहां पे खरीदारी करने की वो सोच रहे हैं। अब ऐसा नहीं है कि आपने बेचा और कल से ही गिरने लगे, नहीं, ये लंबे समय के साइकिल्स होते हैं। तीन साल बड़ी तेजी में रहे, हर, हर समय हम लोग यही कहते रहे अब गिरेंगे अब गिरेंगे, लेकिन नहीं गिरे। लेकिन अब फाइनली लग रहा है कि आ रही है profit booking. For example small cap index ढाई परसेंट नीचे है, मिड कैप इंडेक्स सवा परसेंट नीचे है। अगर आप निफ्टी को देखोगे आप कहोगे बाजार ऑल इज गुड, यार आधा परसेंट तो कभी भी गिर जाता है, इनफैक्ट आधा भी नहीं, एक तिहाई परसेंट नीचे है निफ्टी इस समय, ये तो कभी भी हो जाता है। लेकिन जब आप ब्रॉडर मार्केट देखोगे आप कहोगे अबे यार ये तो बहुत भारी नुकसान है। जब अपनी पोर्टफोलियो देखोगे ये क्या हो रहा है, पोर्टफोलियो में भारी नुकसान हो रहा होगा इस समय निवेशकों को। क्यों? क्योंकि आपके एडवांस और डिक्लाइंस में 450 शेयर्स पॉजिटिव है, जिसके सामने 1780 शेयर नेगेटिव ट्रेड कर रहे हैं एनएसई पे। सेक्टर स्पेसिफिक वो बाद में आऊंगा, पहले स्टॉक स्पेसिफिक आता हूं। एसजेवीएन सबकी पोर्टफोलियो में ऑलमोस्ट 18% नीचे, अंबर एंटरप्राइजेस खराब नंबर्स थे, दस परसेंट नीचे। शोभा खराब नंबर थे, नौ परसेंट नीचे। आईआरएफसी, आईआरबी ऑलमोस्ट सबकी पोर्टफोलियो में दस दस परसेंट दोनों नीचे दिख रहे हैं आप सभी को। आगे हुडको आठ परसेंट, आरवीएनएल एक और बार आठ परसेंट टूट गया, एनएचपीसी आठ परसेंट नीचे, यस बैंक आठ परसेंट, एनआईएसीएल आठ परसेंट, आरसीएफ साढ़े छह, आईओबी सवा छह, इरकॉन इंटरनेशनल छह, इंफीबीम एवेन्यूज छह, बीईएमएल छह परसेंट, जीआईसीआरई छह परसेंट। ये वो स्टॉक्स है जो ऑलमोस्ट सबकी पोर्टफोलियो में हैं। तो अब चिंता बन रही है, अब नहीं समझ में आ रहा कि क्या करा जाए, कितना और गिरेंगे, हम कैसे मैनेज करें, ये सबके अब सवाल आ रहे हैं। तो मैं आपसे यही बोलूंगा कि इस समय आप सिर्फ, मैंने आपसे क्या कहा था, देखो 2024 की ना मेरी तीन चार हेडलाइन थी। मैंने 31 दिसंबर संडे था, मुझे अच्छे से याद है, मैंने आपके साथ सिंपल भाषा में बोला था 2024 पैसा बनाने का नहीं पैसा बचाने का साल है। 2024 में आईटी, फार्मा, केमिकल और टेक्सटाइल, इन पे फोकस करना है। कुछ चुनिंदा नाम लिए थे जिसमें एक आईईएक्स था, एक आईआरसीटीसी था, ये मोनोपोली रूप में थे। आईईएक्स पे मैंने अपना व्यू कट कर दिया क्योंकि वहां पे मार्केट कपलिंग को लेकर सरकार ने खुद कह दिया है कि भैया वो तो होकर ही रहेगा। आईआरसीटीसी पे स्टिल व्यू पॉजिटिव है। 2024 की क्लियर कट थीम थी, अभी तक ऑलमोस्ट 25 से 30 ट्रेडिंग सेशन हो गए हैं, आप लोगों ने देखा अब क्या हो रहा है। तो ये ट्रैपिंग है। जोमेटो आपसे मैंने कहा था एक सौ तेईस रुपए पे डेढ़ सौ जाना है और देखो एक सौ चौवन खड़ा है। तो ये सारी चीजें हैं, ग-, आप, आप सब छोड़ो, कल भी मैंने बोला था कि आईटी में आपको पोजीशन बना के रखनी है, आईटी अच्छा कर सकता है। इंडेक्स अभी भी पौन परसेंट ऊपर है, इन्फोसिस आपसे कहा था सवा परसेंट ऊपर है। ये छोटी छोटी मूव्स नहीं देखनी है, हमें बड़ा व्यू देखना है। बड़ा व्यू क्या है कि मेरा पैसा मेरे को फंसाना नहीं है, बड़े दिक्कत में नहीं आना है। अब किसी ने अगर आरवीएनएल साढ़े तीन सौ पे लिया हुआ है, क्या उसे एग्जिट मिलेगा, ये सवाल है मेरा। नहीं है जवाब इसका किसी के पास, मेरे पास भी नहीं है, कंपनी के पास भी नहीं होगा, क्योंकि भाई ऐसा नहीं है ना उसकी वैल्यू साढ़े तीन सौ की और वो ढाई सौ आ गया तो साढ़े तीन सौ आना है। उसकी वैल्यू तो हम लोगों को पता ही नहीं है। वैल्यू तो उसकी वो थी जहां पे वो अंडर वैल्यू ट्रेड करता था, वो हुआ सात गुना हो गया, अब वो वापस करेक्ट हो रहा है। तो आपको अपने पैसे को लगाते समय सोचना है, विचार करना है, तभी लगाना है। और म्यूचुअल फंड्स में आपको स्पेशली ध्यान देना है इक्विटी डेट या फिर लार्ज एंड मिड पे। स्मॉल कैप की तरफ इस समय कम फोकस में रहिए, मैं आपसे फिर बोल रहा हूं, क्योंकि आपको मार्केट में दिख रहा है कि कौन टूट रहा है कौन नहीं टूट रहा है। बहुत ही खराब मार्केट का इस समय सिनेरियो बनता हुआ दिख रहा है। अभी के लिए तो सिर्फ इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में स्टॉक स्पेसिफिक बात करूंगा, तो चैनल के साथ बने रहिए। Thank you so much for watching this video, have a great day guys.